राधे राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। सब प्रथम आप सभी को जन्माष्टमी की अनंत अनंत शुभकामनाएँ दो। जन्माष्टमी की मेरी पूरी पूरी तैयारी हो चुकी है। आप लोगों ने क्या क्या तैयारी करी है मुझे कमेंट करके अपनी अपने घर की फ़ोटो अवश्य भेजिएगा। ये मेरे घर की डेकोरेशन है, छोटी सी डेकोरेशन, और चलिए शुरू करते हैं।
फाइनली पूरी तैयारी हो चुकी है। कन्हैया जी की बस आने का इंतज़ार है। छप्पन भोग बन चुका है, आप लोगों के सामने लग चुका है, चौकी लग चुकी है, अखंड ज्योत जल रही है, भगवान अपने गर्भ गुफा में है और जन्म के लिए बस तैयारी हो चुकी है, पूरी डेकोरेशन हो चुकी है। और मैंने चवालीस भोग खुद अपने हाथों से बनाए थे तो इस बार मैं चवालीस तो नहीं बना पाई, बाकी तो बाहर से खरीद के लेके आई हूँ, लेकिन इस बार मैंने अराउंड छत्तीस के छत्तीस भोग मैंने खुद अपने हाथों से बनाए हैं। बाकी भोग बाहर से खरीदे हुए हैं, लेकिन छत्तीस मैंने अपने हाथों से बनाए हैं। आप लोगों को पता ही है इस टाइम मेरी स्थिति क्या है but I I will try my best कि मैं अपने लड्डू गोपाल के लिए जितना हो सकूँ कर कर पाऊँ। और लड्डू गोपाल जी ये अभी गर्भ गुफा में है और ये हमारा कलश है। बड़े सारे लोगों का प्रश्न होता है, दीदी ये कलश कब हटेगा? तो जो ये कलश है ये छठी वाले दिन हटेगा। इनफैक्ट ये चौकी भी छठी वाले दिन हटेगी। बस अभी हम थोड़ी बहुत देर में रेडी होंगे कि कन्हैया जी का प्रादुर्भाव हो जाएगा। हम लोग फिर उनको पंचम से स्नान कराएँगे। अभी मेरे ख्याल से ग्यारह बज के पाँच दस मिनट हो रहे हैं मैं ये कर रही हूँ। और उसके बाद अब मैं थोड़ी सी देर के लिए छत पे जाऊँगी और छत पे जाके देखूँगी कि चाँद निकलने में कितना देरी है और मौसम साफ़ है कि नहीं है, ये भी छत पे जाके ही पता चलेगा। चलिए मेरे साथ चलते हो आप लोग तो चलो।
फाइनली हम लोग जा रहे हैं अपनी छत पर ऊपर। चाँद निकलने का समय हो चुका है, लोटा हमारे हाथ में ही है और हमारे यहाँ पे बोला जाता है कि चाँद को बूढ़े होने से पहले ही उनको जल चढ़ा दो। बूढ़ा होना अर्थात जब चाँद पूरा निकल जाए तब जल मत चढ़ाओ, अर्थात जब उसकी लालिमा ही दिखने लग जाए, जब चाँद बच्चा हो तभी जल चढ़ा दो। तो सबसे पहले हम चाँद को जल चढ़ाएँगे, फिर अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल, सुतांतु को बाहर निकालेंगे। फिर बाहर निकालने के बाद उनका अभिषेक करेंगे। अभिषेक करने के बाद उनकी आरती करेंगे, फिर उनको भोग लगाएँगे जो कि कम्प्लीटली रेडी हो चुका है, हमारी पूरी तैयारी हो चुकी है। बस
We are waiting for Chanda Mama.
हम चंदा मामा का वेट कर रहे हैं, इसलिए अब हम जा रहे हैं छत पर। राधे पे गए थे जल चढ़ाने के लिए, इतनी बारिश हो रही है, इतनी बारिश हो रही है, इतनी बारिश हो रही है, एक तारा भी नहीं दिख रहा, चाँद तो बहुत दूर की बात है। हम लोग वापस नीचे आ चुके हैं। अब ये गूगल पे फाइंड आउट कर रहे हैं कि चाँद कब निकलेगा। तो फिर जब गूगल पे हम लोग देख लेंगे कि हाँ इस समय पे चाँद निकल गया है तो जिस दिशा में चाँद निकलता है उस दिशा में जाकर जल चढ़ा के आ जाएँगे, क्योंकि ये तो संभव ही नहीं है। क्या हो रहा है ऊपर?
ऊपर बहुत बारिश हो रही है और मैंने ऐसे करके चाँद देखा तो नहीं नज़र आए।
एक तारा भी कहीं नज़र नहीं आ रहा था, चाँद तो बहुत दूर की बात।
और ऊपर से बारिश हो रही वापस हम नीचे आ गए।
फाइनली मौसम तो बहुत ज़्यादा ख़राब है, लेकिन अब बारह बज चुके हैं और हमें पता है कि चाँद कहाँ से निकलता है। गूगल पे भी हमने देख लिया है, चाँद निकल चुका है। तो अब हम लोग जल चढ़ाने जा रहे हैं। जल चढ़ाने के आने के बाद हम फिर हमने कृष्ण जन्म स्तुति चला दी है और कृष्ण जन्म स्तुति चलती रहेगी। हम जल चढ़ा के थोड़ा सा पाँच मिनट का काम है बस, जल चढ़ा के ऊपर से वापस आ जाएँगे और उसके बाद फिर हम गर्भ स्तुति के साथ पंचामृत तो हमें दिखी नहीं, बहुत देर तक फाइंड आउट किया, लेकिन मानसिक हमने आ, मन ही मन में चाँद को देखा और मन ही मन में चाँद को सोचा कि हाँ यहाँ पे उगते हैं। टाइम देख लिया था गूगल पे तो हम जल चढ़ा के आ चुके हैं, परिक्रमा भी करके आ चुके हैं। अब हम अपने लड्डू गोपाल को गर्भगृह से निकालेंगे और उनका पंचाभिषेक करेंगे। पर मैंने अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल को गर्भगृह से निकाला है और खीरे को नाल के सहित सिक्के से काटा है और उसके बाद मैं फूल हटा रही हूँ और अब हम इनका पंचामृत से अभिषेक करेंगे। ये देखिए।
पड़ोसी उठ गए।
यहाँ पे ताली बजाने के बाद और उसके बाद घंटी बजाने के बाद थाली, ताली और घंटी सब बजाने के बाद अब हम पंचामृत से अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल का अभिषेक कर रहे हैं। आप देख रहे होगे, ये मेरे हाथ में एक छोटा सा शंख है और लड्डू गोपाल ये जो बर्तन आपने देख रखा है, बर्तन में बैठे हुए हैं और इससे हम लड्डू गोपाल का अभिषेक कर रहे हैं। इस शंख में हम पंचामृत डाल रहे हैं और अपने बाल गोपाल, लड्डू गोपाल का अभिषेक कर रहे हैं। मंत्र ध्वनि चल रही थी और मंत्र ध्वनि के साथ साथ ही हम लोग अभिषेक कर रहे थे। प्रथम हमने दूध से अभिषेक किया, फिर हमने दही से अभिषेक किया, उसके बाद हमने शहद से अभिषेक किया, उसके बाद हमने गोघृत अर्थात घी से अभिषेक किया, उसके बाद हमने शक्कर से अभिषेक किया और अंत में हमने पानी से भी अभिषेक किया, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमारे बाल गोपाल, लड्डू गोपाल के शरीर में लगी रह गई थी। उसके बाद हमने पंच पानी से भी अभिषेक किया और पानी में हमने थोड़ा सा केसर डाल रखा था, जिसमें लास्ट में हमने जिस चीज़ से अभिषेक किया वो पानी है और पानी में हमने थोड़ा सा केसर मिलाया हुआ था। अभिषेक करने के तत्पश्चात देखिए हमने क्या किया। पानी से अभिषेक कर रहे थे तब हम अपने लड्डू गोपाल की एक एक चीज़ साफ़ कर रहे थे कि कहीं भी उनको घृत या घी या दही लगा हुआ ना रह जाए, उनके कान, बाल, नाक सब चीज़ें हम अच्छी तरीके से क्लीन कर रहे थे। और उसके बाद सतीश जी इनको वस्त्र बना रहे हैं। ये देखिए धीरे धीरे करके उनके इनको ये इनकी लंगोट बनाई है, उनको पूरी अच्छी तरीके से पहुँचा है। अब उनको वस्त्र धारण कराए जा रहे हैं और मैं करने लग गई। यहाँ पे मैं आरती की थाली की तैयारी करने के लिए गई हूँ और सतीश जी लड्डू गोपाल को वस्त्र बना रहे हैं। आप ये देखिए, बातें करते जा रहे हैं उनसे और उनको वस्त्र बनाए जा रहे हैं, बातें करते जा रहे हैं और वस्त्र बनाए जा रहे हैं। बहुत ही प्रेम भाव से वो लड्डू गोपाल को वस्त्र बना रहे हैं। और अच्छा, आप लोग भी मुझे अपने अपने लड्डू गोपाल की फ़ोटो भेजिएगा कि जन्माष्टमी पे आपके लड्डू गोपाल कैसे लग रहे थे। और यहाँ पे मैं लेके आ चुकी हूँ पूजा की थाली, जो कि पूरी मैं तैयार करके लेके आई हूँ। मैं आके बैठ चुकी हूँ और यहाँ पे मैं पूरी तिलक भी लेके आई हूँ, अक्षत भी लेके आई हूँ और थाली भी लेके आई हूँ, जिसमें मैंने तैयारी कर रखी है आरती की। और मैं देखिए आरती का आरती जला रही हूँ और ये मैंने देसी घी की आरती जलाई है, वो अखंड जोत तो जल ही रही है, लेकिन यहाँ पे मैंने आरती प्रज्वलित कर दी है। अब आरती प्रज्वलित करने के तत्पश्चात अब हम दोनों मिलकर करेंगे अपने कन्हैया जी की आरती। और कन्हैया जी की आरती करने के बाद सबसे पहले ये देखिए लड्डू गोपाल को उन्होंने पूरी तरीके से तैयार कर दिया है, झूला यहाँ पे हमने लगा दिया है। सबसे पहले हम आरती के समय अपने बाल गोपाल लड्डू गोपाल को झूले पे विराजमान करेंगे और झूले पे विराजमान करने के बाद हम इनकी आरती करेंगे। ये मैं तिलक घोल रही हूँ और सबसे पहले वैसे तो हमने इनका परमानेंटली मेकअप करवा रखा है, लेकिन फिर भी हम इनका तिलक लगा रही हूँ, मैं इन पर थोड़े से अक्षर डाल रही हूँ। अब जितने भी देवी देवता जैसे कि गाय माता है, गौ माता को तिलक लगा रही हूँ, हनुमान जी है, हनुमान जी को तिलक लगा रही हूँ, कछुआ है वहाँ पे तो कछुए को तिलक लगा रही हूँ। और ये संकल्प का जो लोटा है मैंने इस पर भी तिलक लगाया है। और ये बांसुरी है जो दो जिनको हमें अभिमंत्रित करने के लिए रखा है उन पे भी मैंने तिलक लगा दिया है, क्योंकि ये बांसुरियाँ रात भर में अभिमंत्रित हो जाती हैं। उसके बाद मैं उनको अपने बेडरूम में, ड्राइंग रूम में रखूँगी। और ये देखिए हमारे बाल गोपाल लड्डू गोपाल झूले पे विराजमान हो चुके हैं। इतने सुंदर लग रहे थे ना, इतने सुंदर लग रहे थे। ये मैं उनको झूला झुला रही हूँ और थोड़ी सी मैंने वीडियो की स्पीड बढ़ा दी है, तो क्योंकि वीडियो नहीं तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती। और अब हम तैयारी कर रहे हैं आरती की। इनफैक्ट हमने आरती अब प्रारंभ कर ही दी है। ये हम दोनों हस्बैंड वाइफ मिलके अपने बाल गोपाल लड्डू गोपाल की आरती कर रहे हैं और आरती करते ही करते मैं इनको झूला झुला रही हूँ, अब ये आरती कर रहे हैं, कभी मैं आरती करती हूँ, ये झूला झुलाते हैं। तो ये सिलसिला हमारा चल रहा था, बहुत मज़ा आ रहा था उस समय पे, आनंद ही अलग होता है। और भाई बहुत सारा घर में पॉजिटिव वाइब्रेशंस बहुत थी, पूरे ब्रह्मांड में मैं यूँ कहूँ पॉजिटिव वाइब्रेशंस बहुत थी, क्योंकि हमारे घर पे लाला भयो था ना, इसलिए पॉजिटिव वाइब्रेशन बहुत थी। ये पूरी आरती मैं कर रही हूँ। अब देखिए लड्डू लड्डू गोपाल को आ, मेरे हस्बैंड जो हैं वो झूला झुला रहे हैं। इस तरीके से हमने मिल बांट के पूजा करी थी और मिल बांट के ही मेरे ख्याल से पूजा अगर संपन्न हो पाती है तो उसका सर्वाधिक फल प्राप्त होता है।
और आरती करने के तत्पश्चात फिर हमने तैयारी करी थी बाल गोपाल, लड्डू गोपाल के भोग की। आरती के बाद हमने इनको आरती दी थी। और ये देखिए मुझे भी आरती दे रहे हैं और अपने आप को भी आरती दे रहे हैं। और अब मैं खड़ी हो चुकी हूँ पूरे घर में आरती को दिखाने के लिए, लेकिन मेरे जो हस्बैंड हैं वो लड्डू गोपाल के साथ बातें कर रहे हैं। ये देखिए आप देख रहे होगे इस वीडियो में, ये वीडियो मैंने काटी नहीं क्योंकि ये वीडियो मुझे बहुत अच्छी लग रही थी, लेकिन इनकी जो वॉइस थी, क्योंकि पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक आ रहा था तो वो उसमें कॉपीराइट आ जाता है, इसलिए मैंने वॉइस हटा दी। देखिए एक एक भोग दिखा रहे हैं कि आज आपके लिए क्या क्या खाना बना है, ये खाना है, ये खाना है या फिर ये खाना है। ये प्यार मुझे बहुत ही अद्भुत लगा। हमेशा भगवान से एक ही मैं कामना करती हूँ कि हम पर भक्ति अपनी ऐसी बन, बन, बनाए रखना। लोगों के पास सब कुछ हो जाता है लेकिन भक्ति नहीं होती है।
यूट्यूब परिवार को आरती। और ये आप लोगों के लिए तिलक, ये मेरा तिलक।
परिवार को, यूट्यूब परिवार को आरती देने के बाद ये मैं अपने हस्बैंड के तिलक लगा रही हूँ, फिर ये मैं अक्षत लगा रही हूँ और अक्षत लगाने के बाद ये मैंने थाली नीचे रखी और अब इनके मैं चरण छू रही हूँ, पैर छू रही हूँ, किसी भी व्रत त्यौहार पर छूते हैं। और ये मैं इनको बधाई दे रही हूँ, लाला के जन्म उत्सव की बधाई हम मिलके कर रहे हैं। और अब बारी है केक कटिंग की, तो अब हम काटने जा रहे हैं अपने बाल गोपाल लड्डू गोपाल के साथ केक, जो कि हम हर वर्ष ही काटते हैं। इस बार जो हमने जो केक काटा वो शायद केक की फ़ोटो नहीं आ पाई क्योंकि कैमरा शायद ढंग से सेट नहीं हो पाया, लेकिन हमने केक काटा और उसके बाद इनको भोग लगाया। कितने सुंदर लग रहे थे ना, आप सच्ची से देख के बताइए, इतनी अद्भुत इनकी छवि थी ना जन्माष्टमी पे, तो ये इतने अद्भुत लगते हैं ना। और ये मेरे हस्बैंड ने इनके कभी गालों पे केक लगा रहे और मैं इनसे मना कर रही हूँ बच्चा भी छोटा है अभी मत करो, लेकिन ये कर रहे हैं और बहुत बहुत सुंदर लग रहे थे। आप बताइए, देखिए इनका चेहरा ही अलग निकल के वापिस निकल के आ रहा है। अब मैं इनकी अलाय बलाय उतार रही हूँ और मैं ये कह रही हूँ चलो अपने दोनों बच्चों की मैं बलाएँ उतार देती हूँ, भगवान इनको किसी की भी नज़र ना पो ना लगाए। और ये देखिए ये हैप्पी बर्थडे की डेकोरेशन, और ये देखिए जब भी ये कैमरे के सामने आते हैं ना, ये मैंने जानबूझ के नहीं काटा, ये थोड़ी थोड़ी ऐसी ऐसी नखरे करते रहते हैं, इसलिए मैंने जानबूझ के नहीं काटा। कुछ हमने फ़ोटो शूट लिए थे ये तो वो मैं आप लोगों के साथ साझा कर रही हूँ। ये मुझे अच्छे फ़ोटो लगे थे इसलिए मैंने आप लोगों के साथ साझा करे। और इस तरीके से हमारे जन्माष्टमी का सेलिब्रेशन हुआ।
फाइनली सब कुछ हो गया है, कन्हैया जी का केक कटिंग भी हो गया है, कन्हैया जी को भोग भी लग गया है, कन्हैया जी का अभिषेक भी हो गया है, सब चीज़ें हमने ऑलमोस्ट कर ली हैं। और अब हम पंचामृत से सबसे पहले व्रत का समापन विश्राम करेंगे। सबसे पहले हम पंचामृत पियेंगे और पंचामृत जिससे हमने लड्डू गोपाल को स्नान कराया है वो पियेंगे और उसके बाद ही हम इस व्रत को विश्राम देंगे। और देखेंगे रात को थोड़ा बहुत और कीर्तन वगैरह करते हैं तो देखते हैं क्या करते
और ब्लॉग को अब कुछ फ़ोटोओं के साथ समाप्त कर रही हूँ। यहाँ पे हम ये देखिए, बांसुरी से दांडिया खेल रहे हैं और ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ क्योंकि वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और आशा करती हूँ कि आपकी जन्माष्टमी बहुत हर्ष उल्लास से बनी होगी जैसी हमारी बनी है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक से सब्सक्राइब करना बिल्कुल।